तो देखिए, भगवान बुद्ध भगवान के जो प्रमुख दस अवतार हैं उनमें से एक हैं, लेकिन वो वेद विरुद्ध बोले, इसीलिए भगवान बुद्ध को तो हम नमस्कार करते हैं, लेकिन भगवान बुद्ध के सिद्धांत का बहिष्कार करते हैं। वेद विरुद्ध है, हम नहीं मानेंगे सिद्धांत, और वेद के अनुकूल है तो गधा भी कहे हम उसकी बात भी मान लेंगे। सही बात है, अथॉरिटी वेद है, क्योंकि हम किसी की बात पर कैसे विश्वास करें। आप कहते हैं रामायण में लिखा है तुलसीदास जी ने, मान लो। अरे तुलसीदास जी ने रामायण में लिखा है, सूरदास ने सूरसागर में लिखा है, नानक जी ने लिखा है, तुकाराम ने लिखा है, तमाम संतों ने लिखा है। आप कहते हैं सूरदास तुलसीदास संत थे, हम कहते हैं संत नहीं थे। अरे क्या पता पूरे संत न रहे हो, उनमें कुछ कमी रह गई हो, और उन्होंने अपनी रामायण में जितनी बातें लिखी हैं हो सकता है उनमें टेन परसेंट गलत हो, ट्वेंटी परसेंट गलत हो, तो हम कैसे मान लें? क्या प्रमाण है आपके पास कि तुलसीदास महापुरुष थे, सूरदास महापुरुष थे? अरे जिस किसी को भी आप कहते हैं कि वो महात्मा है, संत है, कोई सिक्का मोहर आपके पास है कि उसने भगवत प्राप्ति की है? अगर कहो भाई प्रचार हुआ उनका, प्रचार तो तमाम नास्तिकों का भी हुआ है, हो रहा है, होगा। प्रचार की बात तो अलग होती है, उसको अथॉरिटी नहीं माना जा सकता। हाँ, अगर तुलसीदास जी की रामायण वेद सम्मत हो तो हम मान लेंगे। इसीलिए तुलसीदास जी ने डर के मारे पहले ही लिख दिया, नाना पुराण निगमागम सम्मतम यत्। भाई देखो, मैं जो कुछ भी रामायण में मैंने लिखा है ये सब वेदों से पुराणों से सम्मत है, मिला लेना, वेद की ऋचाओं से मिला लेना, अगर किसी को विश्वास न हो तो ऐसे न मान लेना कोई, क्योंकि जब तक कोई जीव भगवान से एकत्व न प्राप्त कर ले तब तक वो चाहे सरस्वती बृहस्पति का अवतार हो, वो गलती करेगा। वो एक करे, दो करे, चार करे, हम हजार करते हैं, इतना अंतर होगा, लेकिन बिना गलती के नहीं रह सकता कोई, कोई मायाबद्ध जीव।
बाइबल में एक कथा है कि एक बार एक स्त्री थी दुष्चरित्रा, तो उसको लोगों ने पत्थरों से मारना शुरू किया। इतने में जीसस क्राइस्ट आ गए, तो उन्होंने कहा भाई क्या कर रहे हो तुम लोग, क्यों मार रहे हो इस बेचारी नारी को? उन्होंने कहा ये बेचारी नहीं है, ये दुष्चरित्रा है, व्यभिचारिणी है, इसको दंड दिया जाना चाहिए। तो उन्होंने कहा हाँ दंड तो दिया जाना चाहिए, लेकिन ऐसा है एक एक करके मारो, इकट्ठे मत मारो। और फिर जीसस क्राइस्ट ने कहा कि he that is without sin among you let him first cast a stone at her. अर्थात सबसे पहले तुम लोगों में से वो पत्थर मारे इसको जिसने कोई पाप न किया हो, जो पाप रहित हो। अब सब चुप, क्योंकि ऐसा कोई हो ही नहीं सकता जिसने पाप न किया हो। न कश्चिन नापराध्यति, ऐसा कौन है जिसको भगवत प्राप्ति न हुई हो, जो माया के अंडर में हो और अपराध न करे। There is no man who sinneth not. ईसाई धर्म और यहूदी धर्म दोनों का सिद्धांत, ऐसा एक भी व्यक्ति नहीं है जो पाप नहीं करता। तो माया के अंडर में जो है वो कितना ही बड़ा बुद्धिमान हो, लेकिन वो गलती करेगा, इसीलिए उसकी बात को हम धर्म नहीं मान सकते, वहां धोखा है। इसीलिए वेद के द्वारा निर्धारित धर्म को ही सनातन धर्म में धर्म माना जाता है। गीता क्यों मानते हो? श्री कृष्ण ने कही है इसीलिए? नहीं, श्री कृष्ण की बात हम नहीं मान सकते, सही, भगवान की बात मानने को तैयार नहीं हम। लेकिन सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपाल नंदनः, ये सब वेदों को उपनिषदों को समझ करके और उसका निचोड़ निकाल करके ये प्रकट किया गया है गीता के रूप में, इसीलिए हम इसको मानते हैं। यानी लेखक लिख रहा है पहले ही कि भाई ये वेदों से सम्मत है, मिला लो, वेद सम्मत हो वो ठीक, वेद सम्मत नहीं है तो गीता भी गलत, हम नहीं मानते। भगवान का बाप भी वेद विरुद्ध बोले तो हम नहीं मानेंगे, और वेद के अनुकूल एक गधा भी बोले तो हम उसकी बात भी मान लेंगे। हम वेद को अथॉरिटी मानते हैं क्योंकि वेद अनादि हैं। अनादि निधना नित्या वागुत सृष्टा स्वयं भुवा, महाभारत। ये वेद अनादि हैं, अपौरुषेय हैं, भगवान की श्वास से प्रकट हुए, इसीलिए वेद हमारी अथॉरिटी हैं। इसीलिए वेद जिसको ठीक कहे वो ठीक, और वेद जिसको गलत कहे वो गलत। वेद प्रणिहितो धर्मो ह्यधर्मस्तद्विपर्ययः। भागवत छठवें स्कंद के पहले अध्याय का चालीसवां श्लोक। वेद जिसको सही कहे, धर्म बताए वो धर्म, और जो वेद विरुद्ध हो वो अधर्म, जिसको वेद गलत कहे। अधर्म का मतलब आप ये मत समझ लीजिएगा कि धर्म रहित, ध्यान दीजिए, अधर्म, अ माने धर्म रहित नहीं, अ माने न धर्म, नए समास है। यानी उसका मतलब ये कि धर्म तो है लेकिन सही धर्म नहीं है। मैंने आपको बताया था पिछले pravachan में, मारीच और राम का शास्त्रार्थ बताया था ना, वो तामस धर्मावलंबी है, उसका अपना अलग धर्म है, लेकिन हम उसको अधर्मी इसीलिए कहते हैं क्योंकि वेद जिसको मनुष्य के लिए धर्म बताते हैं, कार्य बताते हैं, अच्छा कर्म बताते हैं, उसको न मान करके उसने स्पिरिचुअल गवर्नमेंट के खिलाफ अपनी जेब से कानून बनाया है, तो वो स्पिरिचुअल गवर्नमेंट के खिलाफ बगावत कर रहा है, इसीलिए उसको दंड मिलता है। ऐसा नहीं कि वो कुछ धारण नहीं कर रहा है, वो धर्म रहित हो गया, पेंडिंग में चला गया, शून्य हो गया, ऐसा नहीं। क्योंकि धर्म माने धरती धर्म, जो धारण किया जाए, तो अधर्मी अधर्म को धारण कर रहा है। अरे धारण तो सब कर रहे हैं, एक वेद के अनुसार धारण कर रहा है और एक अपने मन के अनुसार धारण कर रहा है। ये मन जो हम लोगों का है ना, बिगड़ा हुआ, ये मन कहता है कि भाई क्या ये सवेरे से रात तक वेद के अनुसार माथा पच्ची करो और तमाम नियम में बंध करके और गुलामी करो, मन को बांध करके वेद के अनुसार, है इस चक्कर में नहीं पड़ते हम। ये पिताजी का दिमाग खराब है, बुढ़े हो गए ना, इसलिए वेद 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 हम नहीं मानते उसको। हम तो अपना जो मन में आए वो करेंगे। वेद कहता है सवेरे उठो चार बजे, ब्राह्मे मुहूर्ते उत्तिष्ठेत, है चार बजे, हम आठ बजे सो के उठेंगे, नींद आ रही बढ़िया हमको। वेद कहता है सवेरे उठ के नहाओ, है हम बारह बजे नहाएंगे। यानी जो मन में आया। वेद कहता है संध्या करो, ये करो, वो करो। अरे इतना लंबा चौड़ा विस्तार है धर्म का कि अगर श्री महाराज जी आप लोगों को समझाएं, हजारों वर्षों तक भी बोलते रहे, उनके लिए तो इम्पॉसिबल है नहीं, तो भी ये धर्म की मीमांसा समाप्त नहीं होगी। इतनी बड़ी मीमांसा है धर्म की और उसमें बड़ी बारीकी है। गहना कर्मणो गति, बड़ी बारीक साइंस है उसमें। जैसे मान लीजिए आपने एक बात पढ़ ली, मातृदेवो भव पितृदेवो भव, माता की भक्ति करो, पिता की भक्ति करो, पति की भक्ति करो। ये पढ़ लिया आपने? हाँ पढ़ लिया। समझ लिया? हाँ समझ लिया, ठीक। अब एक स्त्री से उसका ससुर कहता है, बेटा जरा एक गिलास पानी पिला दो। उसी समय उसकी सास कहती है, दूध उफन रहा है, पहले दूध उतारो। उसी समय उसका पति कहता है कि मेरे ऑफिस का टाइम हो गया, चश्मा ला करके दो, नहीं तो मेरी बस छूट जाएगी। अब स्त्री खड़ी है, पहले किसकी बात मानूं? अब आए धर्मशास्त्र। धर्म कहता है पति ही तुम्हारा सब कुछ है, ठीक, तो अब मैं पति को पहले चश्मा ला करके दूंगी। लेकिन ससुर कहता है तुम्हारे पति का बाप हूं मैं, तुम्हारा पति मेरा सर्वेंट है, मैं सेंट्रल गवर्नमेंट हूं, इसलिए पहले मेरी आज्ञा माननी होगी। सास बोली लेकिन पिता से ऊंचा स्थान माता का होता है, वेद कहता है, इसलिए पहले मेरी बात माननी होगी। ससुर बोला लेकिन ये मेरी बीबी है, मैं इसका पति हूं, पति का स्थान बीबी से ऊंचा है, इसलिए मेरी बात माननी होगी। आओ बेचारी पागल हो गई कि क्या करे, किसकी बात माने।
अब कोई है जो इसका समाधान कर दे? चक्कर लगाओ पंडितों में, सब तो लिखा हुआ है धर्मशास्त्रों में, वो भी लिखा है, वो भी लिखा है, सब सही बोल रहे हैं। जैसे ए, हमारे संसार में कानून होते हैं ना, ये मटीरियल गवर्नमेंट के, एक कानून को दूसरा कानून काटता है। ये जब सुप्रीम कोर्ट में दो वकील खड़े होते हैं, एक कहता है ये बिल्कुल ठीक है, दूसरा वकील कहता है ये बिल्कुल गलत है, और दोनों नजीरें पेश करते हैं, लॉ पेश करते हैं। यानी देखो टकरा रहे हैं कानून एक दूसरे से। ऐसे ही ये स्पिरिचुअल जगत के कानून है। इतनी बारीकी है इनके अंदर कि महापुरुष के सिवाय और किसी की पहुंच नहीं है वहां तक उनके रहस्य को समझने की। द्रौपदी खड़ी है कौरवों की सभा में, दुशासन उसको अपमानित करने जा रहा है दुर्योधन की आज्ञा से। द्रौपदी प्रश्न करती है वहां पर, जो विपक्ष में बड़े बड़े धर्माचार्य थे, जो धर्म के टॉप के मर्मज्ञ माने जाते थे, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, भीष्म पितामह, उनसे द्रौपदी क्वेश्चन कर रही है कि जब पांडव जुए में हार चुके तो उसके बाद उनको मुझे दांव पर लगाने का अधिकार नहीं रहा, तो फिर मैं हारी कहां? पहले पांडवों ने अपने आप को दांव पर लगाया और दांव हार गए। उसके बाद उन्होंने फिर जुआ खेला तो द्रौपदी को दांव पर लगा दिया और फिर द्रौपदी को भी हार गए। तो द्रौपदी का क्वेश्चन ये है उन बड़े बड़े धर्माचार्यों से कि जब पांडव लोग अपने आप को जुए में हार गए तो उनको जुआ खेलने का अधिकार नहीं रहा उसके बाद, क्योंकि वो दुर्योधन के बंदी हो गए। और जुआ तो राजा राजा से खेलता है, और जब जुआ खेलने का अधिकार नहीं रहा इनको तो मुझे दांव पर लगाने का भी अधिकार नहीं रहा, और जब मुझे दांव पर लगाने का अधिकार नहीं रहा तो फिर मैं हारी कहां? तो फिर ये मेरी दुर्गति बनाने के लिए दुशासन क्यों खड़ा है यहां पर? आप लोग जवाब दें इस बात का। सब चुप, सबकी बोलती बंद, और सब कहते हैं धर्मस्य त्वरिता गति, धर्म की गति बड़ी टेढ़ी है।
खोपड़ी शून्य हो जाती है, वाणी बंद हो जाती है। देखो हमारे यहाँ वेदों में झूठ बोलना भी लीगल बताया गया है। कहां कहां झूठ बोला जाए ये सब लिखा हुआ है। सच बोलना भी पाप है। महाभारत में कथा है एक कि एक बार एक ऋषि थे, तो एक आदमी आया, एक भला आदमी दौड़ता हुआ आया उनके पास और उनसे कहा कि कुछ डाकू लोग मुझे जान से मार डालने के लिए मेरे पीछे लगे हुए हैं, तो मुझे कोई छिपने का स्थान बता दीजिए। उन्होंने कहा मेरी कुटिया के पीछे जाके छिप जाओ। वो जाके छिप गए। इतने में वो डाकू आए खदेड़ते हुए पीछे से। उन्होंने ऋषि से पूछा कि यहाँ कोई व्यक्ति आया है? उन्होंने कहा आया है, कहाँ है? बोले हमारी कुटिया के पीछे छिपा है, क्योंकि वो सच बोलते थे। और वो जाकर के डाकुओं ने उनका मर्डर कर दिया। तो उस ऋषि को नरक जाना पड़ा। तो यमराज से उसने पूछा कि मुझे नरक क्यों लाया गया? उन्होंने कहा कि आपके सच बोलने से वो मर्डर हुआ, इसीलिए उसके दंड स्वरूप आपको नरक मिला है। यानी देखो सच बोलना भी पाप हो गया, नरक मिल रहा है उसके परिणाम स्वरूप। इतनी बारीक गतियां हैं धर्म की।